मकर रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 30 नबंबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 30 नबंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है पुर्णिमा नक्छत्र है रोहिनी पक्छ है सुकल पक्छ दिन है सोमवार आजी के दिन सुर्य उदय का समय है 6 बजी के 55 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 23 मिनट में रितू है है मन्त आजी का दिन काल है 10 घंट 27 मिनट 49 सेकेंड का महिना है कार्तिक आजी के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बजी के 45 मिनट एम से 12 बजी के 25 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 8 बजी के 14 मिनट एम से 9 बजी के 32 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें मित्रों इस वीडियो के अंत में आजी के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखे ताकि आपका आने वाला शमय बहतर और शांदार हो सके मित्रों आने वाले शमय के दौरान आप ऐसी कोई भी जनकाडी जाहिर न करें जो ब्यक्तिगत हो या गोपनिये हो क्योंकि आने वाले शमय के दौरान अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो आपको पड़ेशानी का सामना बहुत जियादा करना होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान आपके जीबन में कुछ घटना है अच्छी घटेंगी लेकिन अच्छी घटना घटने के बाबजूद आपको तनाब का सामना करना पड़ेगा मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नौकडी करते हो जौब करते हो तो आने वाले शमय के दौरान आपके नौकडी के छित्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जियादा मिलेगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान इस काम को करने में आपका शमय आपका भग्य आपका शाथ अबश्य देगा मित्रों आप में से जो भी जातक जो भी दरसक सामाजिक काड़े करता हो तो आने वाले शमय के दौरान आपके सामाजिक जीबन में पड़ेशानी का शामना आपको बहुत जयादा करना होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान आपके सामाजिक जीबन में आपके समाजिके लोगों का साथ आपके समाजिके लोगों का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके दामपत्ते जीबन की बात करें तो दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से भी आपका शमय सामान से बहुत जियादा नीचे है आने वाले शमय के दौरान आपके जीबन साथी के कारण आपके जीबन में कुछ पड़े साने कुछ समस्या अबश्य होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक क्या है मित्रों आने वाले समय के दौरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको चीटियों को मिस्री खिलाना है अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है आठ यनी की एट आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है हरा और फिरोजी तो यही था आजी के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद